This could be good for me. Lately I was feeling like I
एक ही मंदिर में जो भारत के मुख्य मुख्य 12 ज्योतिर्लिंग हैं वो
हीरे के और टिकारी।
अच्छा, कहाँ? गोरखपुर से हैं।
Down the years it's been.
आज सुबह सुबह मैंने हेलमेट ले लिया है। एक्चुअली दोस्तों ना, मैं जहाँ पर रुका था यानी भैया के यहाँ हरिद्वार में, उनके यहाँ मेरा चार्जर रह गया। वो फास्ट ट्रैवल चार्जर है, तो उसको लेने के लिए अभी मैं सुबह सुबह जा रहा हूँ। तो चलिए फिर बिना देर के आज भी शांतिकुंज से वीडियो की शुरुआत करते हैं, आपसे कुछ बात करते हैं, नए दिन की शुरुआत करते हैं। दोस्तों स्वागत है आप सभी का अतुल्य देवभूमि उत्तराखंड की खूबसूरत हसीन वादियों में। चार्जर लेने के बाद तो फिर मुझे आज हरिद्वार छोड़ करके जाना ही जाना है। एंड आज मैंने सोचा है यहाँ से rishikesh तक का, अब rishikesh को एक्सप्लोर करेंगे। तो यहाँ पे निकलने से पहले पास दिखाना ज़रूरी है शांतिकुंज में। बहुत बहुत धन्यवाद भैया जी, लेकर के आया आधे रास्ते से चार्जर। अभी मैं घर पर भी नहीं गया फिर। और चलो चार्जर मिल चुका है, तो अब चलते हैं सीधे शांतिकुंज और सामान उठाते हैं, फिर निकलते हैं rishikesh के लिए। सारा सामान भी ले लिया है, ये देखो। अब चलते हैं, चलो गाड़ी उठाते हैं। रस्सी होगी, रस्सी रस्सी होगी राइडिंग वाली। अभी मैं रुका था श्यामपुर में। एक्चुअली आप लोगों ने देखा था मेरी रस्सी खो गई थी, तो मैंने यहाँ से एक दूसरी रस्सी परचेज कर ली है। ये स्टैचू वाली रहती है, बांधने के लिए कंफर्टेबल रहती है। श्यामपुर में रुका था तो भैया की दुकान से ली। चलो अब चलते हैं इस वाले रास्ते। अभी यहाँ से ना लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर है rishikesh. तो चलो चलते हैं लक्ष्मण झूला, राम झूला, नीलकंठ महादेव और भी बहुत कुछ है वहाँ पे देखने के लिए। चलो फिर चलते हैं। आज तो यार धूप इतनी ज़्यादा लग रही ना, बहुत ही ज़्यादा, हद से ज़्यादा। दोस्तों अब नहीं है दूरी, पहुंचने वाले हैं ऋषियों की तपोभूमि rishikesh. गाड़ी मैंने पार कर दी है। फिर यहाँ पर थोड़ा जानकी झूला का दर्शन करते भी हैं, फिर आप लोगों को भी कराते हैं। और यहाँ पे भीड़ देखो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। अभी मैं इस साइड से आया था, मेन रोड है इस साइड। और ये रहा जानकी झूला जो कि rishikesh में नया बना हुआ है। और आइट साइड से तरह तरह की आपको चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, फिर प्रसादी और कुछ चटपटा खाने को भी मिल जाएगा। झूले के बाहर से माता जी भुट्टा भून रही हैं आप। अरे वाह, कितने रुपए भुट्टा है? 20 रुपये भुट्टा। अरे वाह है। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, बढ़िया है बढ़िया है। आप यहीं से हैं, लोकल से ही?
हाँ।
अच्छा, कहाँ? गोरखपुर से हैं। कितना समय हो गया आपको यहाँ? 30 साल हो गए rishikesh में, 30 साल हो गए। अरे वाह, तो 30
गाँव में गोरखपुर में घर
है शादी ब्याह करेला।
अच्छा
आदमी जाला, लइकन के शादी ब्याह करे जाला, हित नात में बाकी जाता।
अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया है, रोजी रोटी का सवाल है। हाँ जी हाँ जी। जानकी झूला दिखाते हैं जो कि नया बना हुआ है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है राम झूला, यहाँ से ज़्यादा नहीं 1 किलोमीटर की दूरी पर है। तो आइए दोस्तों अब चलते हैं राम झूला की ओर। अभी मैं परमार्थ निकेतन के ठीक सामने हूँ और यहाँ पर भी एक घाट है, लेकिन इसका एग्जैक्ट नाम तो मुझे पता नहीं है। श्री कृष्ण अर्जुन को उपदेश देते हुए और सामने मंदिर। तो फाइनली पहुँच ही चुका फिर राम झूला के पास। क्या खचाखच भरा हुआ है भाई राम झूला ये, और लक्ष्मण झूला इससे ऊपर है, पर उसमें ना काम चल रहा है आजकल। और देखो चलने में बहुत मज़ा आ रहा है, फिर झूला हिल रहा है पूरा ये, वाह क्या मस्त। और नीचे रिवर। राम झूला के भी दर्शन हो गए। फिर अब चलते हैं लक्ष्मण झूला की ओर। पूरा व्यू नहीं आएगा हैं। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, अंकल जी कह रहे हैं।
मैडम
अच्छा दोबारा बताइए आप कहाँ से हैं, कौन सी जगह?
बिहार का है, अति अति village of Tikari,
अच्छा
district of Gaya, state of Bihar.
अच्छा, ठीक ठीक बाबूजी। तो इतना सारा सामान, मतलब पूरी फैमिली आ रखी है आपकी यहाँ पे?
हाँ, हम पूरा 2 बच्चे मेरे हैं, 2 बहू हो गए, 4 पोते हैं।
अच्छा अच्छा। हर हर गंगे। आप हरिद्वार घूमिए, rishikesh घूमिए आराम से, तीर्थ स्थान के आप भ्रमण कर रहे हैं और माता जी को भी करा रहे हैं, बहुत ही अच्छा है।
हर हर महादेव, हर हर गंगे।
ठीक है, आपकी यात्रा मंगलमय हो। ये आप देखिए हर मंजिल में अलग अलग देवी देवता की मूर्तियाँ लगी हैं। अब कौन से मंजिल में किस देवी देवता की मूर्ति लगी है वो वहीं जा कर के बताएंगे। एंड आज के ब्लॉग में जो है मंदिरों का व्यू हो रहा है फिर पूरा, और आगे से तो फिर आपको आउटडोर ही कैंपिंग और आउटडोर के ब्लॉग देखने को मिलेंगे। फिलहाल तो चलते हैं फिर दर्शन करने के लिए। तो सबसे पहले ना माँ गंगा के ही दर्शन करा देते हैं। तो यहाँ से गंगा रिवर बह रही है, तो बाहर का व्यू कुछ इस तरह से दिख रहा है।
बाबा कैलाशानंद स्वामी द्वारा निर्मित ये मंदिर है।
अच्छा, 12 ज्योतिर्लिंगों से निर्मित है
ये एक ही मंदिर में जो भारत के मुख्य मुख्य 12 ज्योतिर्लिंग हैं वो एक ही मंदिर में स्थापना की गई है।
अच्छा
एक मंदिर के दर्शन कर लेंगे तो पूरे भारत के मुख्य मुख्य 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन हो जाएंगे आपको।
अच्छा, इस मंदिर के दर्शन करने के बाद मंदिर है।
इस मंदिर ये 12 मंजिल है, वो 13 मंजिल है,
अच्छा, ये 12 मंजिला है और आगे जो सामने दिख रहा है वो 13 मंजिला है, सामने वाला।
वो 13 मंजिल।
ये इस मंदिर और उस मंदिर में अंतर ये है कि यहाँ पर भी सारे देवी देवता विराजमान हैं और वहाँ पर भी, वहाँ पर चार धामों के साथ साथ अमरनाथ और भी तरह तरह के वहाँ पर टेम्पल आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसका ना बहुत अच्छा व्यू दिखता है लक्ष्मण झूला के उस पार से। पर आजकल ना लक्ष्मण झूला में काम चल रहा है, नीचे इधर भी मशीन लगी हुई है और उधर भी शायद से काम चल रहा है। तो इसके पिलर कमज़ोर होने की वजह से ये जब तक पुल ठीक ना हो तो तब तक इस पर आवागमन बंद होगा। चलो फिर अब यहाँ से नीचे उतरते हैं, गोल गोल करके कितना मस्त तरीके से घुमा हुआ है देखो ये। और गाड़ी को मैंने यहाँ पे पार कर दिया फिर, और इधर कमरा ले लिया है। एंड फाइनली आज का जो स्टे है ना यहीं पर होगा। और थकान भी काफ़ी ज़्यादा हो गया, कभी कहीं कभी कहीं घूमते घूमते। एंड मैं रुका हूँ अभी पंजाब एंड सिंध धर्मशाला में, और यहाँ का व्यू और सब कल दिखाऊंगा आपको बढ़िया तरीके से एकदम। तो अभी ना थकान काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, ये सारा सामान उठा करके चलो कमरे में ले चलते हैं। सबसे पहले कल तो अपनी यात्रा का प्रारंभ करेंगे त्रिवेणी घाट से लेकर के देहरादून तक। और वो होता है ना, हम जिस जगह पर रहते हैं उसके आसपास जानने की बड़ी इच्छा करती है, बड़ी जिज्ञासा करती है। तो देखो मैं बाहर निकल आया मार्केट में, तो सोचा यहीं पास में मार्केट है तो मार्केट में कैसी चहल पहल है वो देखने का काफ़ी ज़्यादा मन कर रहा था। पर मैं अकेले नहीं आया हूँ, अभी मेरे साथ एक भैया भी आए हुए हैं, ये भी वहीं पर रुके हुए हैं। आज ही थोड़ा इधर इधर कहीं पीछे से पता चला कोई ठोक के निकल लिया आगे को। ये यहाँ थोड़ी देर में लंगर चलेगा तो लंगर में खाना खाएंगे, फिर उसके बाद रेस्ट करेंगे। ये रहा मेरा रूम और फाइनली खाना खाने के बाद अभी मैं रूम पर भी आ गया हूँ। चलो रेस्ट करते हैं। यदि हाँ आप लोगों ने अभी तक मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ यार फॉलो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। I hope आज का भी vlog आपको पसंद आया होगा। यदि vlog पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा यार, चैनल पर देना तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और फिर मुलाकात होगी कल एक और नए दिन की शुरुआत के साथ नए vlog में 7:30 बजे। तब तक के लिए जय देवभूमि, जय उत्तराखंड, जय हिंद।